Deoria-Kushinagar से समाजवादी पार्टी के स्थानीय निकाय चुनाव यानी MLC पद के उम्मीदवार डॉक्टर kafeel khan पर FIR हो गई है। सरकारी काम में बाधा डालने के लिए Deoria Sadar Kotwali में। दरअसल 27 मार्च को kafeel khan को पुरुआ चौराहे पर एक महिला घायल हालत में मिली। वे महिला को इलाज के लिए सदर अस्पताल के इमरजेंसी विभाग में लेकर पहुंचे। गंभीर हालत होने की वजह से महिला की मौत हो गई। जिस एंबुलेंस से महिला को अस्पताल ले जाया गया था, उसके ड्राइवर ने kafeel khan के खिलाफ केस दर्ज किया है। ड्राइवर का कहना है कि महिला को अस्पताल के द्वारा मृत घोषित करने के बाद भी kafeel khan ने एंबुलेंस में जबरन घुसकर इलाज करने का नाटक किया है। वहीं पूरी घटना को kafeel khan ने अपने Twitter account पर शेयर किया है। सपा प्रत्याशी डॉक्टर kafeel khan ने 27 मार्च की रात साढ़े नौ बजे कुछ वीडियो ट्वीट किए और लिखा, देवरिया में क्षेत्रीय भ्रमण कर रहा था कि देखा ट्रक ने एक औरत को टक्कर मार दी है। देवरिया सदर अस्पताल ले गया पर खून अधिक बह चुका था और तुरंत ऑपरेशन की जरूरत थी। प्राथमिक उपचार के बाद गोरखपुर रेफर करना पड़ा। अभी उनको भेज ही रहा था कि मिश्रा जी की मां गंभीर हालत में आ गई। हालांकि महिला की मौत 27 मार्च को हो गई थी, लेकिन डॉक्टर kafeel khan ने अगले दिन सुबह करीब 8 बजे एक और ट्वीट कर महिला की मौत की जानकारी दी और सदर अस्पताल में स्वास्थ्य सेवाओं की कमी को महिला की मौत का जिम्मेदार ठहराया। kafeel khan ने अपने ट्वीट में लिखा, बहुत दुखी हूँ, कल जिनको गोरखपुर रेफर किया था उनका इंतकाल हो गया। मिश्रा जी की मां जिस 108 एंबुलेंस से लाई गई थी उसका ऑक्सीजन सिलेंडर खाली था। सदर hospital देवरिया में न अम्बू बैग था, ना लेरिंगोस्कोप था, ना ईटी ट्यूब, न जीवन रक्षक औषधि। मिश्रा जी की मां का भी देहांत हो गया। वहीं सदर अस्पताल के इमरजेंसी के प्रभारी डॉक्टर रोहित सिंह का कहना है कि एंबुलेंस दो तरह की होती हैं, एक एडवांस सपोर्ट सिस्टम, दूसरी बेसिक सपोर्ट सिस्टम। दोनों ही एंबुलेंस में सभी सुविधाएं होती हैं। महिला की अस्पताल आने से पहले मौत हो गई थी, रेफर करने की बात गलत है। साथ ही डॉक्टर kafeel khan का ये बयान भी गलत है कि अस्पताल में दवाई और उपकरण नहीं है। कफील के ट्वीट के बाद स्वास्थ्य विभाग में हलचल देखने को मिली। देवरिया डीएम ने बीआरडी मेडिकल कॉलेज गोरखपुर के बर्खास्त डॉक्टर कफील के इमरजेंसी में जाकर इलाज करने की घटना को गंभीर माना। सीडीओ ने बताया कि मामले की जांच के लिए त्रिस्तरीय कमेटी का गठन किया गया है। इस कमेटी में एडीएम प्रशासन, चिकित्सा अधीक्षक और एसीएमओ शामिल हैं। वहीं पुलिस अधीक्षक डॉक्टर श्रीपति मिश्रा का कहना है कि एंबुलेंस के ड्राइवर प्रकाश पटेल की तहरीर पर सरकारी काम में बाधा डालने पर डॉक्टर कफील के खिलाफ सदर कोतवाली में मुकदमा दर्ज किया गया है। मामले की जांच की जा रही है। 2017 में सुर्खियों में आए doctor Kafeel Khan child specialist हैं। कफील को गोरखपुर के बीआरडी अस्पताल में हुई बच्चों की मौत के मामले में निलंबित किया गया था। कई महीनों तक जेल में भी बंद रहे थे। इस बार समाजवादी पार्टी ने kafeel khan को Deoria-Kushinagar स्थानीय निकाय सीट से विधान परिषद सदस्य का प्रत्याशी बनाया है। देखते रहिए द Lallantop. शुक्रिया।